हे गाइस मैं हूँ सीमा और Daawat चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो आपके लिए आज मैं लेकर आई हूँ कि हमें अगर आधा किलो का केक बनाना है तो Premix कितना लेना होगा। ये बहुत लोगों का कन्फ्यूज़न है कि आधा किलो का, पाव किलो का या एक किलो का केक बनाना है तो हमें Premix कितना लेना है यही समझ में नहीं आता। तो आपका जो ये प्रॉब्लम है गाइज इस वीडियो में पूरा क्लियर होने वाला है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। आज मैं इस वीडियो में pav kilo के केक के लिए, एक किलो या आधा किलो के केक के लिए सारे मेजरमेंट्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है, अच्छा लगता है ना, तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और Daawat चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने ले लिए हैं कुछ मेजरिंग कप्स। अगर आप बेकिंग करते हैं गाइस तो ये आपके पास होने ही चाहिए। मैं हर बार ऐसा कहती हूँ क्योंकि बेकिंग में जो मेजरमेंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप इस तरह के ये जो मेजरिंग कप्स होते हैं ये मार्केट से ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो सबसे बड़ा वाला कप इसमें आता है इसका मेजरमेंट है 240 ml। तो ये अलग-अलग लोगों के पास अलग-अलग, कई लोगों के पास ये बड़ा वाला कप 200 ml का भी होता है, कई के पास 250 ml का, और मेरे पास जो है यहाँ पर है ये 240 ml का। तो अलग-अलग आपके कप होंगे तो आपका मेजरमेंट भी अलग-अलग आएगा और आपका केक इसी तरह से परफेक्ट एकदम आधा किलो का नहीं बनता है या पाव किलो का नहीं बनता है। क्योंकि हम लोग तो हमारे कप से सारी जानकारी दे देते हैं, लेकिन आप आपके कप से मेजर करेंगे तो वो गलत ही आएगा। इसीलिए आज मैं आपके साथ एकदम करेक्ट मेथड शेयर करूंगी कि जिसे कोई भी अगर घर पर ट्राई करना चाहता है, मेजर करना चाहता है, तो उसका वो जो सारा मेजरमेंट है वो एकदम करेक्ट ही आएगा। तो चलिए इसी के बारे में मैं यहाँ पर आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ गाइस कि अगर आपको आधा किलो का केक बनाना है ना, तो आपको ग्राम्स में 150 ग्राम या 150 ग्राम के करीब Premix लेना होता है। तो आपके पास तो वेट मशीन नहीं होगा तो आप कैसे मेजर करेंगे? तो आप क्या कर लीजिए, किसी भी दुकान पर जाइए, 100 ग्राम या आप इस तरह का ग्रोसरी में आपका कुछ 100 ग्राम्स का कुछ पैकेट वगैरह आता है तो उसे आप मेजर कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर ये जीरे का पैकेट है, 100 ग्राम का ये जीरे का पैकेट है। तो अब मुझे पता करना है कि ये जो मेरा कप है 240 ml का, ये अगर मैं ग्राम में कन्वर्ट करूँगी तो ये कितने ग्राम का है। तो यहाँ पर मैं ये जो 100 ग्राम 100 ग्राम्स का जीरे का पैकेट है, ये सारा जीरा इसमें मैं डाल देती हूँ ताकि इससे मुझे पता चलेगा कि ये जो मेरा कप है वो कितने ग्राम्स का है। अगर आप चाहें तो दुकान में जाकर भी आप आपका जो कप है, कटोरी है, वो कितने ग्राम की है वो मेजर करके ला सकते हैं। तो देख लीजिए पूरा 100 ग्राम जीरा है, उससे हमारा कप यहाँ पर भर चुका है। इसका मतलब है मेरा जो 240 ml वाला कप है वो 100 ग्राम्स का है।
तो अब यहाँ पर आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो चुकी होगी। तो हमें अब आधा किलो का केक बनाना है तो वो बहुत ही आसान है। तो 100 ग्राम्स का मेरा ये कप है, तो आप भी आपके कप के measurements इस तरह से घर पर ही ले सकते हैं। और अगर आपके पास अगर ये मेजरिंग कप नहीं भी है गाइस, तो आप क्या कर सकते हैं, ये जो 100 ग्राम जीरा है आप किसी भी बर्तन में डाल दीजिए। यहाँ पर सपोज़ मैं ये स्टील की कटोरी है तो उसमें ये 100 ग्राम जीरा डाल देती हूँ। जितनी हमारी ये कटोरी भरेगी उतना 100 ग्राम आपका मेजरमेंट हो जाएगा। तो उसके हिसाब से आप लोग कटोरी से भी premix का मेजरमेंट ले सकते हैं। तो I hope आपको ये सारे कन्फ्यूजन्स यहाँ पर दूर हो चुके होंगे। तो आज मैं आपके साथ यहाँ पर आधा किलो का केक शेयर करने जा रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है, एक स्पैचुला लिया है और ये मैंने लिया है होममेड Premix. इसकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक कप Premix इसमें डाल देती हूँ। एक कप यानी हंड्रेड ग्राम, सौ ग्राम का मेरा कप है। तो आपको सबसे पहले आपका कप कितने ग्राम का है वो मेजर करना है। और फिर से मैंने आधा कप लिया है यानी पचास ग्राम। तो पूरा Premix हुआ हमारा यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम। तो आधा किलो के केक के लिए आपको डेढ़ सौ ग्राम या वन फोर्टी ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम भी आप लेंगे तो भी आपका केक आराम से तैयार हो जाता है। इसमें मैं तेल यहाँ पर डाल देती हूँ गाइस, डेढ़ या दो टेबलस्पून के करीब। तो दो टेबलस्पून मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया है। अगर आप नॉर्मल जो स्टील का छोटा वाला चम्मच होता है खाना खाने में हम लोग यूज़ करते हैं, उस चम्मच से तीन चम्मच यहाँ पर तेल इसमें मैंने डाल दिया है। हल्के हाथ से इसे मिला लेंगे और बस इसमें हम लोग थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होता है कि पानी हमें इसमें कितना यूज़ करना है। तो पानी तो हमें एक कप लेना है शुरुआत में, और एक कप से थोड़ा सा कम ही लगता है। लेकिन जो आप रेडीमेड Premix यूज़ करते हैं गाइस अलग-अलग कंपनी के, तो उसमें कई बार क्या होता है, कुछ Premix का बैटर बनाने के लिए आधा कप में भी काम हो जाता है, कुछ Premix के लिए तीन चौथाई कप या पौना कप भी पानी लगता है। इस तरह से पानी का जो मेजरमेंट है वो अलग-अलग होता है। कई Premix थोड़े से पानी में भी उसका बैटर बन जाता है, कई Premix को बैटर तैयार करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा पानी लगता है। तो इसीलिए आपको पानी का मेजरमेंट मैं यहाँ पर नहीं दूंगी। सिर्फ आपको केक का बैटर एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला तैयार करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, एकदम से ही बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। और बस एक ही डायरेक्शन में आपको इस तरह से इसे फेंटना है। तो केक का बैटर हमारा यहाँ पर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप लोग, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा भी नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला रहेगा तो केक अंदर से कच्चा रहेगा और बहुत ज़्यादा ये हमारा बैटर अगर हार्ड रहेगा, थिक रहेगा तो हमारा केक ऊपर से फट जाएगा, ऊपर से उसे क्रैक्स आएंगी। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी लिया था तो तीन चौथाई कप या पौना कप पानी मुझे लगा है, थोड़ा सा पानी इसमें बच गया है। तो यहाँ पर अब मैं पाइनएप्पल फ्लेवर का यह केक बना रही हूँ, इसलिए वन टीस्पून के करीब मैंने इसमें पाइनएप्पल एसेंस डाल दिया है। हल्के हाथ से मिला लेंगे, बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है।
इसके बाद मैं यहाँ पर ये येलो फ़ूड कलर दो से तीन ड्रॉप्स इसमें डाल देती हूँ। pineapple cake है, इसीलिए डाल रही हूँ। अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। cake का बैटर हमारा यहाँ पर तैयार है तो चलिए अब जो cake का मोल्ड है, टिन है, उसे ग्रीस कर लेते हैं। मैं यहाँ पर स्टील का छोटा वाला डब्बा यूज़ कर रही हूँ। इसका जो डायमीटर है वो साढ़े पाँच या छः इंच का होगा। इसकी हाइट अच्छी है, इसीलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। और मैं इसमें एक बटर पेपर भी डाल देती हूँ, क्योंकि इससे हमारा cake नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और बटर पेपर डालने के बाद उसे भी थोड़ा सा तेल से ग्रीसिंग करना है। अगर आप हाइटेड cake चाहते हैं गाइस, ज़्यादा हाइट वाला, तो आपको इस तरह का हाइटेड टिन यूज़ करना है cake को बेक करने के लिए। तो चलिए सारा बैटर मैंने इस डब्बे में डाल दिया है इस तरह से। कितने किलो के लिए कौन सा टिन यूज़ करना है ये भी वीडियो चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो देख सकते हैं। दो से तीन बार मैंने इसे टैप कर लिया है। अब ये बेक करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर 10 मिनट पहले ही लो फ्लेम पर मैंने ये कुकर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। अच्छी तरह से अब ये गर्म हो चुका है। मैं इसमें अब ये स्टील का स्टैंड रख देती हूँ और ये cake टिन भी। तो यहाँ पर नीचे मैंने रेत वगैरह कुछ भी नहीं डाली है। तो चलिए कुकर का ढक्कन बंद करके हम लोग इसे बेक कर लेंगे। इसकी रिंग और सीटी निकाल दी है। 40 मिनट तक हम लोग इसे लो फ्लेम पर बेक कर लेंगे। तो चलिए पूरे 40 मिनट यहाँ पर हो चुके हैं। 40 मिनट में हमारा cake बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर तैयार हुआ है। देख ही सकते हैं कितना बढ़िया से ये फूल चुका है और होममेड Premix से खास करके मैंने इसे बनाया था। तो मुझे यहाँ पर 40 मिनट इसे बेक करने के लिए लगे हैं गाइस, लेकिन हो सकता है आपको 5 या 7 मिनट कम भी लग सकते हैं, नहीं तो ज़्यादा भी, क्योंकि बेकिंग टाइम आपके बर्तन के ऊपर या गैस फ्लेम के ऊपर भी डिपेंड होता है। तो यहाँ पर मुझे 40 मिनट उसे बेक करने के लिए लगे हैं। टूथपिक मैंने इसमें डालकर देख ली है, पूरी तरह से क्लियर आ रही है, इसका मतलब है cake हमारा पूरी तरह से बेक हुआ है। और हाँ, cake हर बार गाइस साइड से पहले पकता है और सेंटर में बाद में पकता है, तो आपको हर बार सेंटर में ही चेक करना है कि cake बेक हुआ है या नहीं। तो cake तो हमारा यहाँ पर तैयार है, लेकिन इसे आधा किलो का cake बनाने के लिए हमें इसके ऊपर पूरी तरह से cream लगानी होगी। डेकोरेट करने के बाद ये हमारा cake बन जाएगा आधा किलो का। तो अभी हम लोग इस खाली स्पॉन्ज का वज़न देखेंगे तो ये 300 ग्राम के करीब होगा। अभी मेरे पास वेट मशीन नहीं है इसलिए मैं आपको नहीं दिखा सकती, लेकिन इसका वज़न 300 ग्राम्स के करीब है। तो जब हम लोग इसे शुगर सिरप लगाएंगे, क्रश लगाएंगे और पूरी तरह से cream से डेकोरेट करेंगे ना, तो हमारा cake बन जाएगा आधा किलो का। तो इसके लिए हमें व्हिपिंग cream लेनी होगी, एक कप और दो से तीन चम्मच इसके ऊपर लेनी होगी। तो सारी cream लगाने के बाद पूरी तरह से cake डेकोरेट होने के बाद आपके cake का वज़न होगा गाइस आधा किलो या 500 ग्राम। तो 15 से 20 ग्राम थोड़ा सा ज़्यादा ही रखिए। तो अगर आपको pav kilo का या 250 ग्राम का cake बनाना है तो आपको इस तरह का मेजरमेंट सारा लेना होगा। तो आपका डेकोरेशन के बाद pav kilo का cake तैयार हो जाता है। और अगर आप आधा किलो का cake बना रहे हैं तो आपको इस तरह का सारा मेजरमेंट लेना होगा। तो डेकोरेशन के बाद आपका आधा किलो का cake तैयार हो जाता है।
और एक किलो का केक बनाने के लिए गाइस सारे मेजरमेंट्स आपको इस तरह से लेने होंगे तो आपका डेकोरेशन के बाद एक किलो का केक तैयार हो जाएगा। तो मैं खुद इस तरह के सारे मेजरमेंट्स केक बनाने के लिए यूज़ करती हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इसकी रिक्वेस्ट की थी। तो वीडियो अगर आपको हमेशा की तरह अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और Daawat चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching guys, take care.